दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Redmil business mall app के द्वारा इंडिविजुअल करंट बैंक अकाउंट कैसे ओपन किया जाता है। घर बैठे बैठे आप axis bank के माध्यम से यह काम कर सकते हो। देखिए, Redmil business mall app जो है हमें बैंकिंग सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है, जो हम अपने कस्टमर को दे के बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। तो बैंकिंग सर्विसेज में जो है एक क्वेश्चन आपका आ रहा था कि इंडिविजुअल करंट अकाउंट कैसे ओपन करें, तो ये मैं आपको लाइव यहाँ पर दिखाने वाला हूँ कैसे करंट अकाउंट ओपन करेंगे। और बहुत ध्यान से देखिए, आप अपने कस्टमर को अगर करंट बैंक अकाउंट ओपन करोगे तो आपको अच्छा जो है यहाँ कमीशन मिलेगा कंपनी की तरफ से और अच्छा पैसा आप यहाँ से कमा सकते हो। मैं आपको लेके चलता हूँ Redmil App के ऊपर में। सबसे पहले हम Redmil App को ओपन करेंगे। और अभी तक आपने Redmil में अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, जब हम नीचे में जाएंगे तो यहाँ देखिए बैंकिंग सर्विसेज है और इसके अंडर में आता है एक देखिए इंडिविजुअल करंट अकाउंट, ठीक है। इसके ऊपर में हम लोग क्लिक करते हैं। यहाँ पर जो है axis bank के माध्यम से करंट अकाउंट ओपन कर पाएंगे। इसका बेनिफिट्स वगैरह जो अच्छे से आप यहाँ पर पढ़ लीजिए, ठीक है, इसको देख लीजिए। अब हम लोग यहाँ पर देखिए एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, थोड़ा सा आप कमीशन अगर आप देखना चाहो तो यहाँ देखो कमीशन को क्लिक करते हैं तो आप अपना कस्टमर को जब यह अकाउंट ओपन करके देते हो तो पर अकाउंट पर आपको पाँच सौ रुपया कमाने का यहाँ पर मौका मिलता है। हम इसको बैक करते हैं दोस्तों। अब यहाँ पर नीचे में देखो तो मान लीजिए आप अपने दुकान पर बैठे हुए हैं, कोई आदमी आता है और बोलता है कि भाई हमारा करंट अकाउंट ओपन कर दीजिए, तो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है ओपन अकाउंट डिजिटली, तो आप इसके ऊपर में क्लिक करिएगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए कि कोई आदमी जो है आपसे दूर है, आपका कस्टमर, तो उसको आप यहाँ से इस लिंक को शेयर कर सकते हैं, समझें। ये लिंक जो जनरेट होगा इसको शेयर कर दीजिए, वो खुद से भी अपना अकाउंट ओपन कर सकता है। आप अगर ओपन कर रहे हैं तो यहाँ से भी कर सकते हैं, या फिर इस लिंक से माध्यम से आप भी उसका अकाउंट ओपन कर सकते हो। बस ये लिंक आएगा, इसको कॉपी कीजिए, गूगल क्रोम ब्राउजर में डालिए और आपका काम स्टार्ट हो जाएगा, समझें। इसको जैसे कि हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, ठीक है, करने के लिए बोलेगा गूगल क्रोम को यहाँ ओपन कर लीजिएगा, गूगल गूगल क्रोम के माध्यम से मतलब। और यहाँ पर देखिए सारा डिटेल डालना है, customer name, mobile number, email, जिसका अकाउंट खोलना है उसका, सिटी नेम, स्टेट नेम, और उसके बाद जो है ओपन माई अकाउंट जो है इसको आप क्लिक करें, ठीक है। ये तो एक तरीका हो गया। अगर आप चाहो तो यहाँ पर एक लिंक है, आप इस लिंक को शेयर कर सकते हो, इसके ऊपर क्लिक करना है आपको। और यहाँ से आप चाहो तो कहीं पर भी ईमेल कर सकते हो, फेसबुक पर डाल सकते हो, व्हाट्सएप पर भेज सकते हो अपना लिंक। ये लिंक से जो भी लोग अपना अकाउंट खो खोलेंगे तो आपको ही कमीशन मिलेगा उसका, ठीक है। या फिर ये लिंक जो है आप भी कॉपी करके इसके माध्यम से आप भी अकाउंट ओपन कर सकते हो, ठीक है, आपको ही कमीशन मिलेगा उसका, कोई आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको ये वाला ऑप्शन जो है, पहला ही ऑप्शन जो है, इसको ही क्लिक करना है।
और क्लिक करने के बाद जो है ये डिटेल भरना है और फिर क्या करना है, एग्री करना है, ओपन माई अकाउंट को क्लिक करना है। जैसे ही जो है ओपन माई अकाउंट करोगे आप axis bank के साइट पर चले जाओगे और वहां पर आपको गेट स्टार्टेड जो है क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर अप्लाई नाउ को क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है एक यहाँ पर वेरिफिकेशन नाम का एक मैसेज आएगा, यस करके आपको आगे बढ़ना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर लोकेशन एक्सेस रिक्वायर्ड बोलेगा तो लोकेशन का एक्सेस मांगेगा, ठीक है। और वीडियो जो आपका है उसका भी जो है यहाँ पर आपको बता रहा है कि इसमें आपको वीडियो के माध्यम से केवाईसी करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ कंटिन्यू को क्लिक करना है और फिर जो है यहाँ पर अपना जो है पैन नंबर, आधार नंबर और इसके बाद आधार के साथ जो आपका mobile number रजिस्टर है वही mobile number आपको यहाँ पर डालना है, समझे। उसके बाद आपको वेरीफाइड डिटेल्स को क्लिक करना है, समझे। ये करने के बाद जो है I agree यहाँ पर ऑप्शन आएगा, I agree को क्लिक कर दीजिए। आपका जो ओटीपी है आधार से रजिस्टर्ड जो mobile number है उस पर आएगा, तो आपको वो ओटीपी डालना है और कंफर्म ओटीपी को यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जब आप कर दोगे तो आपका ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर सारा डिटेल डालना है, अपना पर्सनल, फैमिली, एड्रेस, बारी बारी से ही आपको ये सारा डिटेल यहाँ पर डालना है, समझें। तो आप अपना सारा डिटेल जो है यहाँ पर डालोगे अच्छे तरीके से, सब कुछ जो जो पूछा गया है। उसके बाद जो है आप अपना डिटेल डालने के बाद जो है आपको क्या करना है कि अपना नीचे में सेव है, सेव को क्लिक करना है। उसके बाद जो है अपना फैमिली इंफॉर्मेशन है, बारी बारी से आपको डालना है। डालने के बाद जो है ये सब डिटेल डालने के बाद अच्छे से आपको भरना है इस चीज़ को, और करने के बाद जो है फिर से आपको सेव क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फिर से जो है एड्रेस डिक्लेरेशन है तो आपको एग्री को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है रिव्यू एंड प्रोसीड, तो जो जो डिटेल आपने डाला है उसको रिव्यू कर लीजिए। एक बार रिव्यू करने के लिए कहेगा, एक बार बढ़िया से इसको अच्छे से देख लीजिए कि आपने सब कुछ सही सही यहाँ पर डाला है, है ना। डालने के बाद जो है अगर डिटेल सही डाला है तो डन क्लिक कीजिए, अगर कुछ बदलना चाहते हो तो यहाँ एडिट का ऑप्शन है, एडिट भी कर सकते हो। तो हम यहाँ डन को क्लिक करके आगे बढ़ेंगे और फिर जो है यहाँ पर जो है एक चेक बॉक्स मिलेगा, ठीक है ना, उसको क्लिक करना है क्योंकि अब आपका जो है वीडियो वेरिफिकेशन यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। तो वीडियो वेरिफिकेशन वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पर चेक एजेंट अवेलेबिलिटी जो है इसको क्लिक करना है। यहाँ पर मैं दिखा दूं कि अपना ओरिजिनल PAN card जो है अपने हाथ में आपको रखना है क्योंकि इसकी ज़रूरत अब पड़ने वाली है। तो चेक एजेंट अवेलेबिलिटी को यहाँ पर क्लिक करेंगे और फिर जो है यहाँ पर आपको अलाउ करना है वीडियो का और माइक्रोफोन का। कैमरा जो होता है ना, कैमरा और माइक्रोफोन का एक्सेस अलाउ करने के लिए बोलेगा। तो सबसे पहले जो है click here to start your video KYC को क्लिक करेंगे हम लोग। क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पर कैमरा और माइक्रोफोन को अलाउ करना है एक्सेस।
ठीक है, उसके बाद देखोगे कि आप अपना अकाउंट जब ओपन करोगे तो आपका वीडियो जो है आपका कैमरा के माध्यम से, मोबाइल कैमरा के माध्यम से वो दिखाई देगा। सामने वाले axis bank के जो एग्जीक्यूटिव होंगे उनको दिखाई देगा, वो आपको देख के यहाँ पर वेरिफिकेशन करेंगे, वो आपसे कुछ क्वेश्चन भी पूछेंगे। इसके बाद आपको आपका PAN card जो है अपने हाथ में लेकर जो है दिखाना होगा उनको, तो बैंक वाले वो चीज़ देखेंगे और आपको वेरीफाई करेंगे। उनका वेरीफाई करने से ही आपका अकाउंट बनेगा। ये करना है आपको। करने के बाद जो है, समझें, एक चीज़ मैं यहाँ बताना चाहता हूँ कि किसी कारण से, इंटरनेट प्रॉब्लम से या किसी भी कारण से अगर आपका कनेक्शन टूट जाता है, मान लीजिए आपका इंटरनेट कनेक्शन बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, लेकिन अगर कनेक्शन टूट जाता है तो आपको एक एसएमएस आएगा। उस एसएमएस में एक लिंक होगा, उस एसएमएस में लिंक को क्लिक करके आप वहीं से अपना प्रोसेस फिर से चालू कर सकते हैं। किसी भी कारण से अगर मान लीजिए आपका इंटरनेट प्रॉब्लम हो गया, कनेक्शन चला जा रहा है, तो वहीं से आप अपना फिर से चालू करेंगे। एसएमएस में आपको ये लिंक मिलेगा, वहीं से आप अपना रिज्यूम कर लीजिएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर डिटेल्स आपको दिया जा रहा है कि इनिशियल फंडिंग जो है आपको दस हज़ार रुपये करने हैं। ठीक है, मिनिमम बैलेंस तो रखना पड़ता है, जो आपके डेबिट कार्ड पर नाम रहेगा वो आपको डालना है यहाँ पर, और आपको बता रहा है कि कौन सा प्लान आपको यहाँ पर लेना है। अगर आप केवल डेबिट कार्ड चार्ज डाल के आप अकाउंट बनाना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, समझे। तो यहाँ पर जो है अपना ऑप्शन चूज कीजिए। अगर डेबिट कार्ड आपको चूज लेना है केवल, ठीक है, या फिर डेबिट कार्ड के साथ साथ इनिशियल फंडिंग भी करना चाहते हैं तो आपको दूसरा ऑप्शन चूज करना है। ठीक है, उसमें अमाउंट दोनों में आपका चेंज हो जाएगा। और उसके बाद मान लीजिए कि हम यहाँ पर अगर इनिशियल फंडिंग करते हैं तो आपका जो अमाउंट हो जाएगा दस हज़ार पाँच सौ नब्बे हो जाएगा। पाँच सौ नब्बे जो है आपका डेबिट कार्ड का चार्ज है, समझे। तो इस तरह से अगर आप सेलेक्ट किए हुए तो ये आपको दिखाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर डेबिट कार्ड को ही पहले सेलेक्ट कर लेते हैं, तो आपको केवल पाँच सौ नब्बे का ही चार्ज अभी देना होगा, समझे। ये करने के बाद जो है आपको यहाँ पर ऐड पाँच सौ नब्बे क्लिक करना है, क्योंकि आप डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन को चूज किए हो। इसके बाद आपको जो है प्रोसीड करना है, प्रोसीड का ऑप्शन आएगा यहाँ पर, और फिर जो है अपना पेमेंट कार्ड के माध्यम से, नेट बैंकिंग, यूपीआई के माध्यम से, किसी भी माध्यम से कर सकते हो पेमेंट आप अपना। पाँच सौ नब्बे जो भी है आपका पेमेंट जो है हो जाएगा, सक्सेसफुल लिख देगा। उसके बाद जो है आपका जो अकाउंट नंबर वगैरह है सब कुछ आ जाएगा, कस्टमर आईडी आ जाएगा, ठीक है, जो अमाउंट दिए उसका डिटेल आ जाएगा, आईएफएससी कोड आ जाएगा, ठीक है, और आपका जो ब्रांच है जो आपने सेलेक्ट किया था वो ब्रांच भी आ जाएगा। तो ब्रांच आपको सेलेक्ट करना पड़ता है डिटेल डालते समय, तो वो ब्रांच भी यहाँ पर आपको दिखा रहा है। अभी फ़िलहाल आपका ई डेबिट कार्ड जनरेट हो चुका है और फिर आपको फिजिकल डेबिट कार्ड आपके घर के एड्रेस पर भेज दिया जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपको। तो इस तरह से जो है आप अपना Redmil बिजनेस मॉल के माध्यम से, axis bank के माध्यम से आप अपना करंट इंडिविजुअल बैंक अकाउंट जो है आप अपना ओपन कर सकते हो। घर बैठे बैठे कहीं भी आपको जाने आने की ज़रूरत नहीं है। रेडमिल में मेरे टीम में ज्वाइन करने के लिए आप मेरे वेबसाइट पर आइए और यहाँ पर देखिए लिखा है ज्वाइन रेडमिल को क्लिक कीजिए। यहाँ पर मेरा रेफरल लिंक मिलेगा, आप इसी लिंक से ज्वाइन कीजिएगा तो मेरे टीम में आप शामिल हो जाइएगा, ठीक है। और ये आपके सुविधा के लिए ये लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से इसको क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। ये लिंक को इग्नोर ना करें, ये मेरे टीम में जाने का यही एक रास्ता है, इस लिंक से ज्वाइन करना है आपको। Thank you दोस्तों।